नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सभी कुशल मंगल से होंगे। स्वागत है आपका आपके channel exotic plants and care में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे adenium प्लांट्स की जो branch लगी हो जाती हैं, लंबी हो जाती हैं, तो उनके बारे में हम बात करेंगे और डिस्कस करेंगे कि इसका क्या समाधान होना चाहिए। दोस्तों, आज वीडियो के साथ-साथ ऑडियो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप पूरी वीडियो को बिना स्किप करके देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। मैं आपको अपने adenium के जो branch है उसके ऊपर से जो चार से पाँच branch निकली हुई हैं, जो डिवाइड हुई हैं कई सारे हिस्से में, मैं वो दिखा रहा हूँ। और मैं आपको ये इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये दो तरीके से ये बनती है। एक तो नेचुरल प्रोसेस होता है जो नेचुरल में अपने आप ही बन जाती हैं, और एक होता है आर्टिफिशियल प्रोसेस। इसके अंदर हम लोग इसको ऊपर से प्रून कर देते हैं या इसको पिंच कर देते हैं, कुछ भी आप कह सकते हैं, तो उसके बाद ये branch जो है साइड से निकल जाती है। अब इनके फ़ायदे भी हैं और इनके नुकसान भी हैं। देखिए, नुकसान इसके अंदर जो होता है वो ये होता है, यदि आपकी जो branch है यदि हेल्दी नहीं बन पाती है या किसी वजह से हेल्दी नहीं होती है, तो उसके बाद जब ऊपर एक बंच सा बन जाता है लीफ का, तो वो झुक जाती है और झुकने से वो कई बार टूट भी जाती है। आप देख रहे हैं कि ये जो मेरी branch है adenium plant की, ये अपने ऊपर के हिस्से से पतली होती जा रही है और नीचे इसमें आप देखेंगे, अभी देखिए आप विजिबल हो रहा है आपको, देखिए ये पतली है और नीचे फिर ये थोड़ी सी थिक हो गई है। और ये वाली जो branch आप देख रहे हैं ये रोट हो गई थी, तो उसके बाद इसमें एक दो तीन चार पाँच, मतलब कई सारी इसमें branch निकल गई हैं। तो आप देख रहे हैं कि इससे अब इसका फ़ायदा क्या होगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि इस एक branch पर जितनी ये डिवाइडेशन हुआ है उतनी ही इसमें फ्लावर आएंगे एक बार में। और ये आप देख रहे हैं, ये मेरी जो branch थी, जो adenium की branch थी, लैगी हो गई थी, मैंने इसको ये कट करके इसको पोट में ही एक तरफ लगा दिया था, तो ये ग्रो हो गई है। तो आपको अगर कटिंग करनी है तो आप इसको इस तरीके से कटिंग करके ग्रो कर सकते हैं। इससे आपका जो स्टीम होगी उसके ऊपर यदि आप ग्राफ्ट करना चाहेंगे तो ग्राफ्ट कर सकते हैं, नहीं करना चाहेंगे तो ऐसे भी छोड़ेंगे। तो देख रहे हैं आप कि किस तरीके से ये branch निकल गई है। अब जितनी branch ये डिवाइड हुई हैं उतनी ही इस पर फ्लावरिंग हो जाएगी, और फ्लावरिंग होगी तो इसके ऊपर की साइड में वज़न भी बढ़ेगा, और वज़न बढ़ने से क्या होगा कि ये एक तरफ को झुक जाएगी, टूट भी सकती है। तो आप देख रहे हैं कि मेरा जो ये plant है, ये मैंने शुरू में ही इसकी जो branch थी ऊपर से थोड़ी सी कट कर दी थी और कुछ रोट भी हो गई थी।
मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने एक plant की जो branch थी वो एक बार क-, मतलब थोड़ा रोट हो गई थी, तो मैंने उसको हटा के और नीचे का पोर्शन साफ़ करके उसको इस तरीके से, इस तरीके से पोट के अंदर रख दिया था सिर्फ, और मैंने इसको अंदर दबाया नहीं था। तो सिर्फ उसको इस बैम्बो स्टिक से मैंने सहारा देकर इसको इस पर सिर्फ खड़ा किया था। और कभी भी कटिंग को अगर आप ग्रो करना चाहें तो इसी तरीके से करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा और अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। आप देख रहे हैं कि मैंने इसको सिर्फ और सिर्फ सोयल के ऊपर एक तरह से रखा था और इसकी जो रूट्स हैं आप देख रहे हैं, ये देखिए कितनी हेल्दी रूट इसकी हो गई है। ये जो रूट है ये अपने आप नीचे की साइड अपना चली जाएगी और जब अभी मैं इसके अंदर इतनी जब ज़्यादा रूट हो जाएंगी तब मैं इसको निकाल के फिर इसकी रूट को मेंटेन करूँगा। अभी ये थोड़ा, जब कभी भी कोई plant अगर अनहेल्दी हो तो उसके साथ कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहिए। आप देख रहे हैं कि मेरे कई सभी बहुत सारे प्लांटों के अंदर जो है, जो ऊपर की branch है वो कुछ अपने आप भी, जैसे आप देख रहे हैं ये ऊपर से टिप जो है इसका रोट हो गया था। ज़्यादातर ये सर्दियों में प्रॉब्लम हो जाती है। और जैसे ये मेरा plant है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसकी जो स्टीम है ये काफ़ी लंबी लंबी हो गई हैं। तो यदि मुझे इसको ग्राफ्ट करना है, लेकिन अब मैं इसको ग्राफ्ट किस पे करूँ, तो ओबेसम के ऊपर इसको ग्राफ्ट करने का कोई मतलब बनता नहीं है। और मुझे इतना इस पे रोज़ी adenium का ग्राफ्टिंग करना ठीक नहीं लगता है। इतना कट करके यहाँ पे ग्राफ्ट कर सकते हैं या फिर छोड़ भी दूंगा तो यहाँ से तीन चार पाँच कुछ भी branch निकल जाएंगी और वो branch निकलेंगी तो उसमें फ्लावरिंग बढ़ेगी ही। जाहिर सी बात है जितनी टिप होंगी उतनी ही इसमें फ्लावर ज़्यादा आएंगे। आप अपने adenium plant की जो hard pruning है वो आप कर सकते हैं, लेकिन आपका पर्पज़ क्या है पहले आप वो डिसाइड कर लें। यदि आप उसके ऊपर दूसरे adenium plant की ग्राफ्टिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए भी कर सकते हैं। यदि आप देख रहे हैं कि लैगी हो गया है तो उस वजह से भी कर सकते हैं। Hard pruning करने से बेहतर तरीका है कि आप अपने plant की समय-समय पर लीफ pruning करते रहें ताकि आपकी स्टीम, अ, मजबूत हो जाए। Branch मजबूत रहेगी तो वो कितनी भी बड़ी हो जाए उससे कोई दिक्कत आपको होगी नहीं। बहुत से बार लोग उसकी hard pruning जो करते हैं वो plant को शेप देने के लिए करते हैं, उससे ऊपर की साइड में plant जो है बुशी टाइप में बन जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि adenium plant एक बहुत ही बेहतरीन bonsai plant है, तो उसको bonsai बनाने के लिए ऊपर से प्रून कर सकते हैं। वैसे आप जानते ही हैं कि adenium हार्डी plant है, उसको किसी भी तरीके की शेप को दिया जा सकता है। आप अपने adenium plant की कभी भी hard pruning कर सकते हैं, बस आप बरसात का और सर्दी का ध्यान रखें, या फिर अगर आपने ऐसा एटमॉस्फेयर उसके लिए बना रखा है, ऐसी जगह बना रखी है जहाँ पे उसको पानी और सर्दी नहीं लगेगी, तो आप कभी भी उसको hard pruning के रूप में तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, हम अपनी आने वाली वीडियो में आपको बताएंगे कि हमें adenium परचेज़ करते समय किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए और किन बिंदुओं पर फोकस करके adenium परचेज़ करना चाहिए। adenium plant कहीं से भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपको उन सावधानियों का पता होना बहुत ज़रूरी है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।